तो आज हम फिर एक नई पजल लेके आगे हैं जिस पजल का नाम है boxing puzzle इस puzzle में आपको pair of boots दिखाई दे रहे हैं एक boxer दिखाई दे रहा है और एक sun glass दिखाई दे रहा है तो हर puzzle को solve करने के लिए हमें दो बहुत जरूरी बातों का ध्यान रखना पड़ता है पहला ये कि जो final हमारी equation है उसको solve करने से पहले हमें उससे पहले की जितनी भी equations है उनमें हमें सब को solve करना पड़े हैं क्योंकि ये सारी equations interrelated होती है दूसरा हमारा point ये है कि हर equation को हमें ध्यान से देखना है क्योंकि हर equation में कुछ न कुछ hidden elements होते हैं जैसे इस बंदे के आँखों पर एक चश्मा दिखाई दे रहा होगा gloves दिखाई दे रहे होंगे और shoes दिखाई रहे होंगे तो बहुत जरूरी है हमें वह minute details का ध्यान रखना ताकि हमारा answer कभी गलत नहीं तो हम जम करते हैं इस question को solve करने के लिए तो हम पहली equation को पहले देखते हैं तो पहली equation में आप देखेंगे हमारे पास 3 pair of boots हैं तो पहली equation बहुत असान है solve करना जिसमें 3 pair of boots को हमें solve करना है और उन्होंने इसकी value दे रहे है 60 के equal तो हमारे pair of boots की value आ जाती है 20 तो अगर हम calculate करेंगे तो हमारा जो एक boot होगा उसकी value आजेगी 10 दूसरी equation पर move करते हैं जिसमें हमारे पास 1 pair of boots हैं और 2 boxers है हमारे पास यहां पर तो इस equation में हमारे पास pair of boots की value है हमारे पास जो कि हमने 20 यहां पर put कर दिया और हमारे पास 2 boxers हैं जिससे इसको calculate करेंगे तो हमारे पास 1 boxer की value आ जाएगी 5 बहुत बढ़िया अब हम तीसरी equation को solve करते हैं जिसमें हमारे पास 2 sunglasses है और 1 boxer है तो जब इस equation को solve करेंगे तो हमारे पास 1 sunglass की value आ जाएगी 2 4th equation में थोड़ा सा इन्होंने tricky दे दिया क्योंकि यहां पर one pair of one glove दे रखा है तो यहां पर हमारे पास एक pair of boots है, sunglass है और one glove है तो एक glove के लिए इसको solve करेंगे जिसकी value हमारे पास हाजएगी 20 Now, अब हमारे पास सारे items की value है हमारे पास तो हम ready है कि हम final equation को solve करेंगे तो जो final equation है उसको अगर हम बहुत ध्यान से देखें तो हमारे पास सबसे पहले एक boot है यह रहा फिर एक sunglass है यह रहा फिर हमारे पास एक boxer है तो अगर आप boxer को ध्यान से देखोगे तो इसने आँखों एक glove left hand में और same चीज एक pair of boots इसने दोनों पैरों में डाले हुए तो अब हमारे पास हर चीज की value है हमारे पास हर item की value है तो हम बस इसको अपनी equation में put करेंगे और एक final answer पर आजाए तो आप देखेंगे एक pair of boots की value थी हमारी 20 तो हमारे पास एक boot की value आगी 10 परफेक्ट फि तो हमने पिछली equation में निकाली हुई है फिर हमारे पास एक boxer की value है 5 हमारे पास दो gloves है जिसमें से एक glove की value है हमारी 20 तो हमारे दो gloves की value होगी 40 फिर हमारे पास एक boot की value है 10 तो दो boots की value होगी 20 और एक sunglasses इसने आखों में पहना है तो इसकी value होगी 2 तो जब इस पूरी equation को solve करें इसकी value आती है 134 और हमें उसको boot में add करना है according to the board mass rule तो हमारा final answer आता है 144 तो हमारी ये puzzle भी हो जाती है Solved Thank you so much guys Please share and subscribe this channel and अगर आपको कोई भी question आता है इस video के regarding तो आप हमें comment section में comment कर सकते हैं and we will love to answer your questions Thank you so much